Hello friends, welcome to our official channel the goal achiever. मैं राम कुमार कर्ण आप लोगों का स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब के official channel the goal achiever पे। जी हां फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करेंगे FCI assistant grade three mains result के रिगार्डिंग क्या एक्सपेक्टेड डेट रह सकती है और DOCUMENT VERIFICATION कब तक करवाया जा सकता है। तो सबसे पहले बता दूं कि इसके जो मेंस हैं वो फिफ्थ ऑफ मार्च को कंडक्ट करवा लिए गए और अगर RESULT DATE के बारे में बात करें तो 2019 में तो काफ़ी टाइम लगा था, लगभग पाँच से छः महीने का टाइम लगा था इसके मेंस के RESULT आने में। मेंस जुलाई को शायद छब्बीस जुलाई को था हुआ था और इसके जो RESULT आए थे मेंस के वो जनवरी में आए थे, मिड जनवरी में आए थे, तो काफ़ी दिन का टाइम लग गया था। लेकिन इस बार FCI assistant grade 3 के जो एग्जाम्स हुए हैं उसमें इतना टाइम मुझ मेरे ख्याल से नहीं लगेगा, क्योंकि आप जब देखो कि पिछले बार जब 2019 में हुआ था एग्जाम तो उसमें प्री के RESULT और मेंस के एग्जाम डेट में लगभग एक मंथ का टाइम भी दिया गया था। लेकिन इस बार जो है मुझे लग रहा है कि गवर्नमेंट जो है ना वो मिशन मोड में है, काफ़ी जल्दी जल्दी सारे रिक्वायरमेंट को कंप्लीट कर रही है और जो जॉब है वो देने में काफ़ी मतलब काफ़ी जॉब देने पे फोकस कर रही है। क्योंकि अपकमिंग जो ईयर है उसमें आपको आपको पता है कि जैसा कि इलेक्शंस वगैरह है, एसएससी भी लगातार 2021, 2022, अभी 2023 के भी एग्जाम डेट अनाउंस कर दिए गए आज, तो काफ़ी मिशन मोड में है। और एफसीआई आपको दे जब मैंने प्री के जो RESULT आए थे तो उसके मात्र तीन दिन बाद ही एफसीआई ने मेंस के भी एग्ज़ाम कंडक्ट करवा लिए। तो कहीं ना कहीं ये चीज़ तो हम लोग को अब पता चल गई है कि मेंस का जो RESULT आएगा वो ज़्यादा दिन नहीं लगेगा। तो हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि 21 अप्रैल के आसपास आपके जो RESULT है वो आपको देखने को मिले एफसीआई के। और एक चीज़ और अब मेरी बात को सुनिएगा, इसके काफ़ी बेनिफिट्स भी हैं, क्योंकि बहुत सारे बच्चे जिन्होंने एफसीआई का एग्ज़ाम दिया, एक्चुअली बहुत बच्चों का बिहार एसएससी के कारण एफसीआई का एग्ज़ाम वो नहीं दिए, बहुत सारे बच्चों का एसएससी सीजीएल भी था, हालांकि बहुत सारे बच्चों ने दिया है। अब उनमें से बहुत सारे बच्चे कॉमन ऐसे थे जिनका सिलेक्शन एसबीआई क्लर्क में हो गया और वो ज्वाइन भी करने जा रहे हैं, उनका डॉक्यूमेंट वगैरह VERIFICATION के लिए भी मेल वगैरह आ गया है। उसके बाद फिर एक अप्रैल को IBPS PO, IBPS clerk, IBPS SO के RESULT अनाउंस कर दिए जाएंगे। तो कहीं ना कहीं मेजोरिटी बहुत सारे बच्चे हैं जिनका सिलेक्शन कहीं ना कहीं हो जाएगा और उसके बाद उनमें से काफ़ी कम बच्चे हैं, आ, मेरे अकॉर्डिंग टेन टू ट्वेंटी परसेंट बच्चे होंगे जो उस जॉब को स्विच स्विच कर इसमें अगर उनका सिलेक्शन हो जाता है तो वो वो इसमें आएंगे। क्योंकि एक्चुअली क्या है ना कि सैलरी वाइज तो अच्छी है यहाँ पे, लेकिन प्रमोशन जो है ना बैंक में काफ़ी फास्ट है। और जिनका एसबीआई वगैरह में हो गया तो एसबीआई एक ब्रांड वैल्यू करके भी बहुत बच्चे उससे ज्वाइन करे रहेंगे। तो कहीं ना कहीं आपको इसकी बेनिफिट्स आपको मिलेगी FCI assistant grade 3 में। और जिनका पीओ में सिलेक्शन हो जाएगा तो ऑब्वियस है कि वो इसको ज्वाइन करेंगे, पीओ को ज्वाइन करेंगे, इसको नहीं। तो और इससे क्या होगा, जो बहुत सारे बच्चे हैं जिनका सिलेक्शन FCI assistant grade 3 में होने के काफ़ी चांसेज हैं और इसकी अगर document verification की बात करूँ तो अगर 20-21 अप्रैल के आसपास अगर रिजल्ट आता है तो विद इन आपको 15 दिन से ज़्यादा का टाइम नहीं दिया जाएगा। 15 से 20 दिनों के बाद आपका document verification भी करवा लिया जाएगा। तो आप एज्यूम कीजिए कि इसका जो मेंस का रिजल्ट है वो अप्रैल के आसपास आए, और 20 अप्रैल के आसपास आ सकता है या उससे पहले भी आ जाए, कोई ठीक नहीं है, क्योंकि इसके मेन्स के रिजल्ट काफ़ी, मेन्स के एग्जाम काफ़ी मिशन बोर्ड में लिए गए, बहुत जल्दी इसके मेन्स के एग्जाम कंडक्ट करवाए गए, प्रीलिम्स रिजल्ट के मात्र तीन दिनों का समय दिया गया। तो कहीं ना कहीं आप ये तो हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि रिजल्ट कहीं ना कहीं ज़्यादा डिले नहीं होगा, जल्द ही रिजल्ट अनाउंस भी किया जाएगा। तो लेकिन फिर भी एक मोटा मोटी 50 दिनों का अगर समय माने, 50 से इक्यावन दिनों का, तो अप्रैल के लास्ट वीक में आपको ये रिजल्ट जो है देखने को मिल सकती है। अब इसमें जिनका भी सिलेक्शन होगा, आ, मैं बता दूं कि एक कंफर्म लिस्ट आएगी, तीन गुना रिजल्ट नहीं आएगा, एक कंफर्म लिस्ट दी जाएगी। उसके बाद फिर दो जो है ना वेटिंग लिस्ट इसमें दी जाएगी हर एक जोन के लिए। कंफर्म लिस्ट में जिनको document verification के लिए मेल किया जाएगा, अगर उनके डॉक्यूमेंट्स में कुछ प्रॉब्लम हुई या वो document verification नहीं करवाने गए तो फिर जितने जो सीट वैकेंट रहेगी, फिर उसके बाद वेटिंग लिस्ट वालों को waiting list one, waiting list two, waiting list one वालों को कॉल किया जाएगा, उनमें से बच्चों को जिनके मार्क्स होंगे ज़्यादा, मतलब डिक्रीजिंग ऑर्डर में, फिर उनको बुलाया जाएगा, फिर उनको मेल किया जाएगा, फिर इस तरह ही इसके प्रोसेस होंगे। एक कंफर्म लिस्ट आएगी और दो वेटिंग लिस्ट आएगी हर एक जोन के लिए। तो कहीं ना कहीं आपका जो रिजल्ट है वो 21 अप्रैल के आसपास आपको देखने को मिल जाएगा। I hope कि सभी का कंफर्म लिस्ट में मैक्सिमम बच्चों का सिलेक्शन हो जाए। और जैसे ही और बहुत सारे जोन जैसे कि साउथ जोन और वे साउथ जोन का और वेस्ट जोन का जो प्री का कटअप है वो भी अनाउंस कर दिया गया है। हालांकि ईस्ट जोन और नॉर्थ जोन का अभी तक अपडेट नहीं किया गया है। जैसे ही कुछ अपडेट होता है तो फिर मैं आपको ज़रूर अपडेट अपडेट करूंगा। और best wishes to all of you. Wait कीजिए, uh, मेरे अकॉर्डिंग कोई फिक्स डेट तो नहीं बता सकता, लेकिन जल्द ही आपको देखने को मिलेगी। 20 अप्रैल के आसपास काफ़ी प्रोबेबिलिटी है कि FCI assistant grade 3 के मेंस के रिजल्ट अनाउंस कर दिए जाएं। Thank you for watching, keep watching our videos.